हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो खास यूट्यूबर के लिए है, क्योंकि बहुत से यूट्यूबर मेरे से पूछते हैं कि अगर वो किसी और का video apne channel पे upload करता है तो ऐसे में क्या उनका चैनल मोनोटाइज हो जाएगा या नहीं हो पाएगा। तो आज की डेट में मैं आपको वही बताऊंगा, क्योंकि बहुत से चैनल मैंने ऐसे देखे हैं जिनका चैनल मोनोटाइज हो जाता है। तो वो किस कारण से होता है इसी के बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा। तो इसके लिए करना क्या है, video को पूरा अंत तक वॉच करना है और video अगर अच्छा लगे तो like, share और subscribe जरूर कर देना है, ताकि मैं ऐसे ही video लाता रहूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के video को शुरू करते हैं। तो इसके लिए क्या करिएगा, चलिए मेरे मोबाइल की स्क्रीन पे। तो ये आ गए हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। इस पे मैं आपको एक्सप्लेन के साथ समझाऊंगा कि क्या-क्या और कैसे-कैसे होगा ये। तो इसके लिए पहले क्या करेगा, आप अपना youtube channel open कर लीजिए, youtube के ऐप को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है और किसी भी क्रिएटर को आप सर्च कर लीजिए। जान जैसे कि मैंने यहाँ पर सर्च कर लिया है एक चैनल। तो यहाँ पर से अगर आप कोई video उठा के डालेंगे तो उस पर आपको डेफिनेटली कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। तो आपको इसको अगर यूज़ करना है जिस पे कि आपको कोई Reused content या कुछ ना आए, तो आपको करना क्या है, यहाँ पर थ्री जो डॉट दिख रहे हैं आपको, इस पर क्लिक करना है और फिल्टर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और बाकी आपको यहाँ पर क्रिएटिव कॉमन्स दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। बताना चाहूँगा अगर जिनको जानकारी नहीं है कि youtube आपको दो तरह के अपलोड देता है, एक क्रिएटिव कॉमन रहता है और दूसरा आप नॉर्मल जो upload करते हैं। तो आप क्रिएटिव कॉमन पे क्लिक करते हैं और अप्लाई कर देना है आपको। अप्लाई करेंगे कुछ इस तरह से video आ जाएंगी। तो ये सारी video आप देख सकते हैं, इनमें किसी पे भी जो video है ये थर्ड पार्टी ने upload करी है, यानी कि ओरिजिनल कंटेंट नहीं है। तो इसमें से अगर आप कोई भी video यूज़ करके अपने उस पर डालते हैं तो कोई भी ऐसा इशू नहीं आएगा, आपको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं आपको दिखाने के लिए भी दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पर इसको मैं रोक देता हूँ और यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ डिटेल के साथ। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर क्लिक किया और डिटेल के लिए आप नीचे जाइएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लाइसेंस जो लिखा हुआ है वहाँ पर लिखा हुआ है क्रिएटिव कॉमन्स है मैं है ये, और रीयूज़ अलाउड, यानी कि आप इसको दोबारा से यूज़ कर सकते हैं, ये अलाउड है। तो इसको क्या करना है आपको, सिंपली अगर यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको शेयर करके या कैसे कॉपी लिंक करके, और विडमेट एक ऐप आता है या फिर आप जिससे भी डाउनलोड करना चाहते हैं डाउनलोड कर लीजिए इस video को। और video को डाउनलोड करने के बाद अगर इस video में किसी ने अपना कुछ डाल रखा है तो वो एडिट के माध्यम से आप उसको डिलीट कर दीजिए। जैसे कि काइन मास्टर होगा किसी के पास, उससे कर लीजिए, नहीं तो कोई भी और अदर ऐप से कर सकते हैं। तो इस तरह से आप आसानी से किसी और का भी कंटेंट अपनी video में यूज़ करते सकते हैं और उससे आपका channel भी मोनोटाइज हो जाएगा। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप ऐसा ही यूज़ करते हैं तो मोनोटाइज तो हो जाता है आपका चैनल, लेकिन इससे आपकी पहचान कुछ नहीं होगी, ठीक है। वो बात मान सकते हैं कि मोनोटाइज हो जाएगा चैनल, लेकिन आप उसमें कोई पहचान नहीं बनेगी YouTube पे आपकी। तो इसलिए ऐसा नहीं करिएगा और आप अपना ओरिजिनल कंटेंट डालिएगा। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि भविष्य में ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय।